जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, NEXT AIM पर आपका स्वागत है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ssc के द्वारा टेंटेटिव जो कैलेंडर है एग्जामिनेशन ट्वेंटी फर्स्ट और ट्वेंटी सेकेंड के लिए जो भी रिक्रूटमेंट जारी है उसका एक कैलेंडर जारी कर दिया गया। शॉर्टली रूप से हम आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। इससे पहले हम आगे बढ़े, यदि आपके द्वारा हमारे इस चैनल NEXT AIM को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले जाकर आप सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। जो भी कंटेंट, जो भी इन्फॉर्मेशन हमारे द्वारा आपके लिए प्रोवाइड किया जाएगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास टाइम पर उपलब्ध हो जाएगा। सबसे पहले बात करें तो पोस्ट है यहाँ पर कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जाम है, जो फर्स्ट एग्जाम होना है तेईस बार दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो जाएगा इसका फॉर्म भरना, और ट्वेंटी थर्ड तेईस अगर जनवरी की बात करें तो 2022 तक आप फॉर्म भर सकते हैं, अप्रैल 2022 में आपका एग्जाम हो जाएगा। दूसरे नंबर की बात करें तो कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल की बात है, टेंथ प्लस टू लेवल का एग्जामिनेशन है। एक दो एक फरवरी के अंतर्गत पे एक फरवरी से आप इसका फॉर्म भरना स्टार्ट कर सकते हैं और सात मार्च तक फॉर्म भरेंगे और मई 2022 में आपका एग्जाम हो जाएगा। तीसरे नंबर की बात करें तो मल्टीटास्किंग हो गया, non technical staff, staff examination twenty first, first exam होना है इसके अंतर्गत पे बाईस तीन दो हज़ार बाईस, मतलब बाईस मार्च दो हज़ार बाईस से आप फॉर्म भरेंगे और उसके बाद में अप्रैल तीस अप्रैल तक लास्ट फॉर्म भरेंगे और 2022 जून में आपका एग्जाम हो जाएगा। चौथे नंबर की बात करें तो selection post examination phase X की बात करें तो सीवी एग्जाम होना है दस पाँच दो हज़ार बाईस तक, ठीक है। दस मई से आप फॉर्म भर सकते हैं और नौ जून तक आप आपका इस फॉर्म को भर लेंगे और जुलाई के अंतर्गत आपका एग्जाम हो जाएगा। पाँचवें नंबर की बात करें तो recruitment of the head constable ministerial के अंतर्गत पे in Delhi police examination twenty second CV exam होना है सत्रह पाँच, मतलब सत्रह मई से आप फॉर्म भरना स्टार्ट करेंगे और सोलह जून तक लास्ट फॉर्म होगा, सितंबर दो हज़ार बाईस में आपका एग्जाम हो जाएगा। देखिए सिक्स नंबर की बात करें तो रिक्रूटमेंट ऑफ कांस्टेबल ड्राइवर के लिए in Delhi police examination twenty second CV exam होना है छब्बीस सॉरी सत्ताईस छः दो हज़ार बाईस, सत्ताईस क्या है जून से आप फॉर्म भरना स्टार्ट करेंगे और छब्बीस जुलाई तक लास्ट है और अक्टूबर दो हज़ार बाईस में आपका एग्जाम हो जाएगा। सेवन नंबर की बात करें तो recruitment of head constable A W T P O in Delhi police examination दो हज़ार बाईस के अंतर्गत पे चार सात दो हज़ार बाईस में, ठीक क्या है चार सात दो हज़ार बाईस के अंतर्गत पर आप फॉर्म भरना स्टार्ट करेंगे तीस आठ दो हज़ार बाईस, मतलब क्या है कि अगस्त तीन अगस्त तक आप इसका क्या कर सकते हैं फॉर्म भर सकते। जून चार जून से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा और उसके बाद सॉरी चार जुलाई के महीने में और अगस्त के महीने में क्या कर सकते हैं लास्ट इसका फॉर्म भरना है तीन अग, तीन अगस्त में, नवंबर में आपका इसका भी एग्जाम हो जाएगा। आठवें नंबर की बात करें तो sub inspector in Delhi police and central armed police force examination twenty first paper first की बात करें तो चौदह आठ दो हज़ार बाईस, मतलब चौदह अगस्त से फॉर्म भरेंगे आप, तेरह सितंबर तक भर सकते हैं, दिसंबर दो हज़ार बाईस में आपका इसका भी एग्जाम हो जाएगा।
उसके बाद है नाइन नंबर की बात करें तो junior Hindi translator, junior translator और सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर एग्जामिनेशन की बात करें तो पेपर फर्स्ट है 22 अगस्त 2022 से फॉर्म भरना स्टार्ट करेंगे और इक्कीस अगस्त के सितंबर के अंतर्गत पे क्या है लास्ट डेट होगा, ठीक है। 22 अगस्त से लेकर 21 सितंबर, एक महीना लगभग लगभग देते हैं पूरा फॉर्म भरने के लिए और दिसंबर 2022 में आपका क्या होना है, एग्जाम हो जाना है। दसवें नंबर की बात करें तो scientific assistant in IMD Indian meteorological department जिसको कहा जाता है, एग्जामिनेशन 2022 के अंतर्गत की बात करें तो 29 आठ 2022 के अंतर्गत पर होगा और 29 अगस्त से फॉर्म भरेंगे और 28 सितंबर तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और जनवरी 2023 में आपका क्या हो जाएगा, इसका एग्ज़ाम हो जाएगा। और 11 नंबर की बात करें तो recruitment of the MTS हो गया सिविलियन के अंतर्गत पे, सिविलियन के अंतर्गत का जो बेस है इन दिल्ली पुलिस एग्जामिनेशन 2022 है दस सॉरी ग्यारह दस दो हज़ार बाईस से, ठीक है। ये अगर इसी के बात करें तो ग्यारह अक्टूबर से आप फॉर्म भरेंगे और नवंबर पंद्रह नवंबर तक आप फॉर्म भर सकते हो। फरवरी फरवरी में आपका क्या हो जाएगा, इसका एग्जाम हो जाएगा। बारहवें नंबर की बात करें तो जूनियर इंजीनियर्स हो गया, civil mechanical electrical and the quantitative, ठीक है, सर्वेइंग। और उसके बाद की बात करें तो कॉन्ट्रैक्ट का जो एग्ज़ाम होना है 2021 के अंतर्गत पे तो अट्ठाईस ग्यारह, ठीक है, अट्ठाईस नवंबर से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा अट्ठाईस अक्टूबर नवंबर से और दिसंबर ट्वेंटी सेवन जो है सत्ताईस दिसंबर तक क्या कर सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं और मार्च 2023 में इसका एग्ज़ाम हो जाएगा। स्टेनोग्राफ का जो एग्ज़ाम है ग्रेड सी और डी का एग्जामिनेशन पाँच बारह दो हज़ार बाईस के अंतर्गत पर अगर पाँच दिसंबर से आपका फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा और इकतीस इकतीस बारह दो हज़ार तेईस के अंतर्गत आप क्या कर सकते हैं, इसके फॉर्म को भर सकते हैं। ये चीज़ भी आप यहाँ पे ध्यान रखना, ठीक है। और उसके बाद की बात करें तो अप्रैल इसमें 2023 में क्या हो जाएगा, इसका भी एग्जाम हो जाएगा। और इसी के अंतर्गत की बात करें तो recruitment of the constable executive male and females in Delhi police examination 2022 की बात करें तो जो 9 जनवरी है 2023 तब से आप इसको फॉर्म को भर सकते हैं और 12 फरवरी तक, ठीक है, बारह फरवरी जो है 2023 तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और मई 2023 में क्या हो जाएगा, आपका एग्जाम हो जाएगा। पंद्रह नंबर की बात करें तो लास्ट है इसके अंतर्गत है constable GD in central armed police force CAPF। देखिए सीएपीएफ का फुल फॉर्म होता है central police, central arm police force हो गया, एनआई हो गया, एस डबल एस एफ हो गया एंड राइफलमैन जीडी के लिए, ठीक है, जनरल ड्यूटी जिसको कहा जाता है इन असम राइफल जो एग्जामिनेशन दो हज़ार बाईस है उसका बाईस फरवरी फरवरी से आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है, बाईस फरवरी से। और उसके अंतर्गत पे क्या हो गया, इकतीस मार्च तक इसका लास्ट डेट होगा 2023 के अंतर्गत पर, जून के अंतर्गत पर इसका एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। पंद्रह जो इंपॉर्टेंट एग्जाम है ssc के द्वारा कराए जाने हैं, पूरा नोटिफिकेशन मैंने आपको शॉर्टली रूप से प्रोवाइड कर दिया, ठीक है, समझ गए होंगे। चलिए दोस्तों, ये नोटिफिकेशन इसी रूप से हम यहाँ पर समाप्त करते हैं। अगर इसी रूप से कोई और नोटिफिकेशन आएगा तो हम आपको प्रोवाइड करेंगे और जो भी होगा इससे आगे हम बढ़ें तो हमारे इस चैनल NEXT AIM को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए तथा बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। जो भी कंटेंट, जो भी इन्फॉर्मेशन हमारे द्वारा आपके लिए प्रोवाइड किया जाएगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास वापस उपलब्ध हो जाएगा। जय हिंद, जय भारत।